चलिए दोस्तों, स्वागत है आप सभी का wifistudy चैनल पर, changing the way of learning. wifistudy is a part of Unacademy. नमस्कार, एक बार कमेंट बॉक्स पे लिखिएगा आवाज़ आ रही है आप सभी को। और फिर स्टार्ट करते हैं अपने session को। यहाँ पे हम एक नई सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं, general studies का फुल कोर्स आप सभी के लिए आ चुका है एसएससी के सभी एग्जाम के लिए, इवन बाकी अन्य एग्जाम्स के लिए भी आप जो है इस कोर्स को जो है कंटिन्यू कर सकते हो। ssc mts और delhi police constable के जो एग्ज़ाम है। देखो अभी हम पहले क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे और साथ के साथ मैंने इस कोर्स को ड्यूअल रखा है। कोर्स को ड्यूअल इस तरीके से रखा है कि मैं आपको क्वेश्चन के साथ थ्योरी कवर कराऊंगा, इसलिए मैंने क्वेश्चंस जो रखे हैं ना उसी के लेवल की थ्योरी भी रखी है। थ्योरी कौन सी होगी? एंशिएंट हिस्ट्री की, मिडवल हिस्ट्री की, मॉडर्न हिस्ट्री की। आज से स्टार्ट करेंगे आठ बजे से। तो जो भी बच्चा ये कह रहा था कि सर हिस्ट्री की थ्योरी कराना स्टार्ट करा दो, तो इस क्वेश्चंस के साथ आपको हिस्ट्री की थ्योरी कवर करनी है। एक हफ्ते में हिस्ट्री के मैक्सिमम क्वेश्चन कराऊंगा और हिस्ट्री की थ्योरी कराऊंगा, फिर दूसरे हफ्ते में पॉलिटी के मैक्सिमम क्वेश्चन, पॉलिटी की थ्योरी कराऊंगा। तो आप सात से लेके नौ बजे तक पढ़ लो, आपका पूरा कोर्स कंप्लीट है। जो भी आपका एग्जाम है, एसएससी का एग्जाम mts का चल रहा है, सीएचएसएल का चल रहा है, delhi police head constable का एग्जाम होने वाला है, इन सब के लिए आपको ये काम आएगी। ठीक है, थ्योरी एट पीएम पे पढ़नी है, लेकिन हम तभी फायदा है इस क्लास का। चलिए स्टार्ट करते हैं अपने session को। गुड इवनिंग, बताना एक बारी आवाज़ आ रही है, शेयर कर देना यार एक बारी सारे। नया बैच है, नया कोर्स है, शेयर कर देना। बाकी बेहतरीन टीचर्स के द्वारा बेहतरीन टेस्ट बनाए गए हैं। तो अभी ये ना mts के टेस्ट हो रहे हैं आपके, बैक टू बैक टेस्ट हो रहे हैं, थर्सडे को हो रहे हैं टेस्ट, तो आप इनको जो है एक्सेस करिए। और ये TEST-A-THON जो है ना इस एसएससी रेलवे दोनों के लिए, और इसका एक स्कैन कोड भी मैंने आपको बता रखा था, तो वो स्कैन कोड भी अवेलेबल है, इसको भी देख लेना, मिस मत करना यार ये, ठीक है। TEST-A-THON मिस मत करना, पूरी टीम ने मिलकर बनाया है। SSC Combat बारह जून को हो रहा है, रैंकिंग इसकी आपको अवेलेबल होगी, इससे आपको ठीक है बेनिफिट होने वाला, प्राइजेस मिल रहे हैं आपको, ठीक है। तो आप ये यूटिलाइज कर लेना। मैं खुद स्पेशली एक अमेजोन वाउचर जो है उसका गिफ्ट लेके आ रहा हूँ आपके लिए बीस जून को। अनअकैडमी पे एक टेस्ट कराऊंगा, टॉप फाइव स्टूडेंट्स को अमेजोन वाउचर्स मिलेंगे, ठीक है। मैं नाम आपको खुद बता दूंगा, अनाउंस कर दूंगा उसी टाइम क्लास में ही। अनअकैडमी आस्क डाउट की अगर मैं बात करूँ तो आप इसे यूटिलाइज कर लिया करो, ठीक है। और बाकी बेटा सात बजे डेली क्लास होगी। बाकी जितने भी कोर्सेज हैं, जैसे आप सेक्शन वाइज जुड़ते हैं, तो अभी मैं ssc mts और दिल्ली पुलिस को टारगेट भी कर रहा हूँ पूरा, ठीक है, क्योंकि नया एग्जाम है, आने वाला है, इसमें आप जो है जुड़ सकते हैं। सीधा आपको क्या करना, आइकॉनिक Subscription लेना है इसके लिए।
आप आइकॉनिक Subscription लेंगे तो नए बैचेस मिल जाएंगे, 8 जून के नए बैचेस हैं। एसएससी गोल सेलेक्ट करना क्योंकि एसएससी के एग्जाम है ऑलमोस्ट, LIVEAMAN कोड यूज़ करना, फीस आपकी कम हो जाएगी। बाकी आप वर्ल्ड अफेयर्स की वीडियो देखते रहिए, रिपोर्ट एंड विन का ऑप्शन यूटिलाइज करिए, रेज हैंड का ऑप्शन यूटिलाइज करिए, टेस्ट सीरीज यूटिलाइज करिए। और जो फ्री क्लासेस हैं अनअकैडमी पे हमेशा 8 पीएम पे होती है। मैं आपको 8 पीएम पे इस समय थ्योरी करा रहा हूँ, ध्यान रखना इसके साथ थ्योरी करनी है, इसके साथ थ्योरी मिस नहीं करनी। टेलीग्राम पे लिंक आ जाएगा अमन सर wifistudy. चलिए स्टार्ट करते हैं आप session को। आज एक पहले टेस्ट से शुरुआत करते हैं, ये चेक करते हैं कि अगर आपका ये एग्जाम है, अगर आपका ssc mts या दिल्ली पुलिस का एग्जाम है तो आप कैसा स्कोर कर सकते हैं, है ना। एक अजम्पशन ले लेते हैं क्योंकि अगर हम एक अजम्पशन ले लेंगे तो हमें बेटर समझ आएगा कि आपको और कितना बढ़ाना है। फिर आज से थ्योरी भी स्टार्ट करा देंगे 8 बजे। एक अजम्पशन ले लेते हैं, आप भी अजम्पशन ले लो, मुझे भी अजम्पशन हो जाएगा कि आपको कितना आता है, ठीक है। एक टेस्ट से शुरुआत कर रहा हूं इसलिए कल फिर आपके लिए जो है नेक्स्ट क्लास रख दूंगा और सारी 7 बजे रखूंगा क्लास का timing. Free test series SQs जो है ना ये सारे थर्सडे को मिलेंगे आपको, mts के मॉक टेस्ट हैं सारे। चलिए स्टार्ट करें। किसको लगता है, जैसे अगर मैं एवरेज 25 क्वेश्चन ही पूछता हूं, किसको लगता है कि भाई 25 में से आप 20 प्लस ला सकते हैं, किसको लगता है? एक बार कमेंट बॉक्स पे यस लिख दो, क्योंकि अगर लगता होगा तो उनके नाम भी जो है मैं देख ही लूंगा कि भाई ला भी रहे हो एक्चुअली में कि नहीं, या फिर जस्ट बोल रहे हो। जल्दी से एक बार ही बताओ किसको लगता है 25 में से 20 प्लस आ जाएंगे। फिर ना उसी हिसाब से करेंगे। आज हम टेस्ट का स्कोर देखेंगे और 8 बजे से थ्योरी उसी हिसाब से स्टार्ट भी कर देंगे, है ना। थ्योरी उसी हिसाब से स्टार्ट हो जाएगी। मैंने इसलिए ज्योग्राफी जो है कंप्लीट कर दिया ऑलमोस्ट। अब ancient, medieval history, modern history start कर रहा हूँ कि हम थ्योरी को हिस्ट्री से स्टार्ट करें। हिस्ट्री का क्वेश्चन ज़्यादा आता है, हिस्ट्री की थ्योरी पहले पढ़ लेंगे। चलिए, तो उम्मीद है सारे ही कोशिश करेंगे 20 प्लस लाने की। मैं पहला क्वेश्चन आपसे पूछ रहा हूँ, नंबरिंग के हिसाब से पूछेंगे। बताइए वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मैं एग्जाम के हिसाब से क्वेश्चन पूछता हूँ दोस्तों, अगर आप एग्जाम देखोगे एग्जाम के हिसाब से इसी टाइप के क्वेश्चन आपके होने चाहिए, ठीक है। तो हम वही क्वेश्चन पूछेंगे उसी टाइप के। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है सारा, ये सारा प्रीवियस ईयर में आया है, ठीक है। निधि डियर मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना, आपको मिल जाएगा आराम से। चलिए let's see, पहला क्वेश्चन तो आप सभी को आता होगा, एग्जाम के हिसाब से तो सही है, आसान है क्वेश्चन। जनेवा वर्ल्ड एडवांटेज जो है ये कौन से स्पोर्ट्स से संबंधित, बताइए कौन से स्पोर्ट्स में इस वर्ड को यूज किया जाता है, बताइए आंसर क्या है। दूसरा क्वेश्चन, C H S L C G L के बच्चे इसे अभी भी कंटिन्यू कर सकते हैं, क्योंकि मैं थ्योरी ही कवर कराने वाला हूं साथ के साथ, तो आप उस हिसाब से कवर करिए, इस क्लास को ज़रूर कवर करिए। चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? बैडमिंटन से संबंधित है। तीसरा question, food and agriculture organisation. आज पहला टेस्ट आसान है, जैसा पेपर वैसा ही टेस्ट, ठीक है, क्योंकि सी एच एस एल में भी बहुत ज़्यादा मुश्किल क्वेश्चन नहीं थे। बताइए answer, food and agriculture organisation के हेडक्वार्टर कहाँ पे? बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के हेडक्वार्टर कहाँ पे? तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है दोस्तों? इस क्वेश्चन का आंसर है Rome. Reserve bank of India के हेडक्वार्टर कहाँ पे? थोड़ा मोमेंटम बनाते, तीन तीन टेस्ट करने भाई, तीन तीन टेस्ट करेंगे, पच्चीस पचहत्तर क्वेश्चन एटलीस्ट मारेंगे आज हम। फिर थ्योरी पढ़ना स्टार्ट करेंगे हिस्ट्री की, फिर हिस्ट्री में जो स्कोर आएगा उस हिसाब से मैं हिस्ट्री के क्वेश्चन लेके आऊँगा आपके लिए। मैं ये स्ट्रक्चर्ड तरीके से कोर्स कराऊंगा। ये वाला कोर्स आपका SSC MTS Delhi police constable का स्ट्रक्चर्ड तरीके से रहेगा। कल भी आपकी स्पेशली एक क्लास लगाई जाएगी, ठीक है, स्पेशल टॉपिक पे लगाई, मोस्ट प्रोबेबली हिस्ट्री पे लगाई जाएगी। पूरा हिस्ट्री का आज थ्योरी कवर करके हम कल हिस्ट्री का क्वेश्चंस खत्म करेंगे कल, ठीक है, ध्यान रखना। आरबीआई के हेडक्वार्टर मुंबई में, आसान क्वेश्चन था कुछ ज़्यादा ही। इलाहाबाद पिलर इंस्क्रिप्शन में किसकी अचीवमेंट्स को दर्शाया गया, जल्दी से बताइएगा। इलाहाबाद पिलर इंस्क्रिप्शन में किसकी अचीवमेंट को दर्शाया गया, जल्दी से बताइएगा। बहुत ही आसान क्वेश्चन, पहला फोर फिफ्थ क्वेश्चन है ये, फिफ्थ है क्वेश्चन। बताइए किसकी अचीवमेंट को दर्शाया बेटा। शेयर भी करना सारे के सारे, नया बैच है ना, शेयर कर देना एक बारी। चलो तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? आंसर है समुद्रगुप्त, इसका आंसर है। चलिए सिक्स क्वेश्चन टेलीग्राम पे लिंक आएगा, आठ बजे की हिस्ट्री की थ्योरी है आज, ठीक है। बहुत दिनों से हिस्ट्री का कंटेंट ही नहीं आया, तो अब हिस्ट्री की थ्योरी भी आएगी, फिर कल इसके एमसीक्यू भी आएंगे। कल करेंगे एमसीक्यू पूरे हिस्ट्री के, यहीं पे साथ में। कैरोसिन यूजली जो है हाइड्रोकार्बन से बनता है, कितने नंबर ऑफ कार्बन होते हैं? सिक्स क्वेश्चन, बताइए आंसर क्या इस क्वेश्चन। गुड इवनिंग डियर, जो भी बच्चा आ रहा है समय पे आना आप सात बजे डेली। बैच कवर करना है तो टाइम पे क्लास होगी, चाहे फ्री क्लास ले रहे हो लेकिन टाइम पे लो। सात से आठ, आठ से नौ, दो क्लासेस लो ही लो। चलो तो आंसर इस क्वेश्चन का कार्बन ही लिखा हुआ है, बारह सोलह है। चलिए सातवां question, highest peak of eastern Ghat of India. Eastern Ghat जो है इंडिया का, उसकी हाईएस्ट पीक कौन सी है बताइए? जो ईस्टर्न घाट है इंडिया का, उसकी हाईएस्ट पीक कौन सी है? कमेंट करिएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। ईस्टर्न घाट ऑफ इंडिया की हाईएस्ट पीक कौन सी है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कमेंट करें बताएं।
ठीक है, चलो तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? ईस्टर्न घाट ऑफ इंडिया की जो हाईएस्ट पीक है वो कौन सी है? तो इस क्वेश्चन का आंसर है महेंद्रगिरी। ईस्टर्न घाट की बात हो रही है, आठवां क्वेश्चन। ठीक है, among the twelve god of Olympus the god of beauty and love is called as what? ठीक है, जो बारह ठीक है देवता हैं ओलंपस के, उसमें से god of beauty and love कौन सा है? ठीक है, चलो तो आंसर क्या है भाई? सिर्फ ऐसा नहीं है कि क्वेश्चन ही कराने हैं, जब मैं एक बैच स्टार्ट किया ना, इसमें सिर्फ क्वेश्चन नहीं होंगे, इसकी थ्योरी भी होगी, दोनों चीजें होंगी, इसके एक्सप्लेनेशन भी होगी। अभी नेक्स्ट क्लास में इस थ्योरी के साथ हम एक्सप्लेनेशन भी करेंगे, बहुत सारी चीज़ों की चैप्टर टू चैप्टर पढ़ेंगे। ठीक है, मौर्यन एम्पायर का चैप्टर मैंने आज लगा दिया, मौर्यन एम्पायर का सारा क्वेश्चन आज खत्म होगा, थ्योरी भी खत्म होगी आज। चलिए आंसर है इस क्वेश्चन का एप्रोडाइट, इसका आंसर है। नौवां क्वेश्चन देखिएगा, फहेन भारत में किसके समय में आए थे? बताइए, फहेन भारत में किसके समय में आए? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बताइए। जैसे ये सब क्वेश्चन ना थ्योरी में खत्म होने वाले हैं। फहेन किसके समय में आए, ठीक है, और ह्युनतसांग, ईतिशांग किसके समय में, ये सब चीजें आनी चाहिए। आमिर खुसरो, एनोल, ये सब पता होना चाहिए। चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? चंद्रगुप्त सेकंड। दसवां क्वेश्चन, गीता गोविंदा किसके द्वारा लिखी गई? बताइए, गीता गोविंदा किसके द्वारा लिखेगी? ठीक है, गीता गोविंदा किसके द्वारा लिखेगी? तो आंसर है इस क्वेश्चन का जयदेव इसका आंसर है। First all women employee bank कौन सा है? बताइए आंसर क्या है इस question. First all women employee bank कौन सा है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? कमेंट करिएगा, first all women employee bank कौन सा है? ठीक है, तो first all women employee bank कौन सा है दोस्तों? ध्यान रखना है, इस क्वेश्चन का आंसर है कि ये कौन सा, भारतीय महिला बैंक। ठीक है, बारहवां क्वेश्चन देखिएगा, दिल्ली में है ये। ठीक है, स्क्वायरल नेस्ट जो है, गिलहरी का जो घोंसला होता है उसे क्या कहते हैं? एक ना पर्टिकुलर लेवल के क्वेश्चन कवर कर रहे हैं हम पहले। ठीक है, हमारे क्वेश्चन कवर होके ना हमें आज अंदाजा लग जाएगा, और आज से ही फिर कंटेंट स्टार्ट कर देंगे थ्योरी का। अगर आप एग्जाम, ये पर्सनली मैं बता रहा हूं, अगर सिर्फ स्पेसिफिक दिल्ली पुलिस का एग्जाम देना है, mts, CHSL, CGL देना है, तो आप थ्योरी का एक भी क्लास मिस ना करें। अब से पूरे दो हफ्ते लगेंगे, आपकी थ्योरी का बहुत कंटेंट कवर होगा। आप समझ लो आपका बैच स्टार्ट हो चुका है यूट्यूब पे। ठीक है, इसको मिस ना करे कोई भी। ड्रे इसका आंसर है। आज से हिस्ट्री का कवरेज मैं करा दूंगा एक हफ्ते में, मैंने ज्योग्राफी का भी कराया बहुत coverage. United Nation Development Programme की अगर मैं बात करूं तो इसके हेडक्वार्टर कहां पे बताइए? यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम जो है इसके हेडक्वार्टर कहां पे, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? कमेंट करिए। Where is the headquarter? ये सब चीजें ना आसान है।
चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? ये तो आसान है क्वेश्चन की भाई यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम के हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क में है। Fourteen question, first woman ruler to rule the India and the last one. ठीक है, चलो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? जैसे अगर मैं बात करूं इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, रजिया सुल्तान है, कुछ ज़्यादा ही आसान क्वेश्चन है। फिफ्टीन क्वेश्चन देखते हैं, which part of the body get affected by pleurisy, बताइए। ये इजी क्वेश्चन है, कोरोना वायरस के समय में ये क्वेश्चन आपको ये मतलब ये तो पता ही होगा। ठीक है, प्लूरेसी के समय जो है इसमें से कौन सा बॉडी पार्ट इंपैक्ट हुआ, आंसर क्या है? ठीक है, तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, हमारे जो है लंग्स होते हैं। ठीक है, सेम इंपैक्ट पड़ता है हमारे लंग्स पे। ठीक है, सोलहवां क्वेश्चन देखिए, सोलहवां क्वेश्चन इकोनॉमिक ऑफेंस कौन सा इसमें से मतलब कौन सा एक्ट इकोनॉमिक ऑफेंस से संबंधित है, कमेंट करिएगा बेटा सारे, एक बार शेयर भी कर देना, तीन सेट करो अपने आप अंदाजा ले लो, आज अंदाजा मुझे भी हो जाएगा कि किस लेवल पे आप क्या, क्योंकि मैंने तीनों सेट अलग अलग लेवल के रखे हैं। सबसे easy easy subject easy set है पहला, फिर एवरेज होगा, फिर डिफिकल्ट होगा, देखते हैं कितना स्कोर बनता है, अपने आप अंदाजा हो जाएगा। ठीक है, चलो तो आंसर क्या इकोनॉमिक ऑफेंस का ये है। ठीक है, सत्रहवां question, Harisen was the poet, किसके दरबार में कवि थे? हरिसेन किसके दरबार में कवि थे? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कमेंट करिएगा। कंसेप्ट की टेंशन मत लेना, आठ बजे क्लासेस लगा दी हैं, फ्री क्लासेस लगाई हैं सारी, कंसेप्ट कवर हो जाएंगे। मतलब आंसर क्या, हरिसेन किसके दरबार में कवि थे? आंसर क्या इस क्वेश्चन का? देखो हरिसेन किसके दरबार में कवि थे, तो हरिसेन थे दरबार में कवि चंद्रगुप्त मौर्य, चंद्रगुप्त, सिर्फ चंद्रगुप्त। ठीक है, ध्यान रखना। अठारहवां क्वेश्चन, ब्रेड नच किसे कहा जाता है? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, करंट अफेयर में है ये। बताइए निम्नलिखित में से कौन से देश को ब्रेड नच कहा जाता है? बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, निम्नलिखित में से किस देश को ब्रेड नच कहा जाता है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? चलिए तो निम्नलिखित में से कौन से देश को ब्रेड नच कहा जाता है? तो आंसर इस क्वेश्चन का यूक्रेन को कहा जाता है। उन्नीसवां क्वेश्चन देखिएगा, साका ईरा जो है इसकी शुरुआत कौन से वर्ष में हुई? बताइए साका ईरा की शुरुआत कौन से वर्ष में हुई? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? बताइए साका ईरा की शुरुआत कौन से वर्ष में हुई? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है?
चलते हैं इस क्वेश्चन का आंसर है दोस्तों, देखो ये क्वेश्चन है नाइनटीन क्वेश्चन, इसकी शुरुआत, ये आसान क्वेश्चन है। थ्योरी में वैसे मैं डिटेल में पढ़ाऊंगा सारा ईरा, सी साका ईरा कौन सा है, विक्रम ईरा कौन सा है, सब कवर कर देंगे। 78 इसका आंसर है, ठीक है। बीसवां क्वेश्चन देखिए, prince who was responsible for the death of his father. बताइए आसान है क्वेश्चन, कौन सा ऐसा राजा था, ठीक है, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। ये तो खैर आसान क्वेश्चन है, अजात शत्रु ने मारा था, है ना, अजात शत्रु ने। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, अजात शत्रु इसका आंसर। इसमें तो आराम से आपके 20 प्लस आने चाहिए, ये तो बस एक शुरुआत है, सबसे आसान क्वेश्चन की शुरुआत है, फर्स्ट लेयर है ये, लेवल ऑफ फर्स्ट लेवल मानेंगे। दूसरा और तीसरे सेट में आपका स्कोर बनता है तो उस हिसाब से अपना स्कोर एनालाइज करना, ठीक है। बताइए एनआरआई डे किस दिन होता है, प्रवासी भारतीय दिवस। चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, 9 जनवरी को। बाईसवां क्वेश्चन देखिएगा, आरबीआई की स्थापना कौन से वर्ष में हुई? बताइए आरबीआई की स्थापना दोस्तों कौन से वर्ष में हुई थी, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है। जैसे अब ये है कि भाई आरबीआई की स्थापना कौन से वर्ष में हुई थी, कोई ज़्यादा मुश्किल क्वेश्चन है नहीं, ठीक है, बहुत ज़्यादा मुश्किल क्वेश्चन है नहीं। आरबीआई की स्थापना कौन से वर्ष में हुई, तो आसान है क्वेश्चन, आंसर है इस क्वेश्चन का कि भाई आरबीआई की स्थापना 1935 में हुई थी, ठीक है। तेईसवां क्वेश्चन देखिए, इंडियन आर्म फोर्सेस के हेडक्वार्टर कहाँ पे, सबको पता होना चाहिए इंडियन आर्म फोर्सेस के हेडक्वार्टर कहाँ पे। चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है कि इंडियन आर्म फोर्सेस की जो स्थापना है, जो हेडक्वार्टर है वो दिल्ली में है, ठीक है। चौबीसवां क्वेश्चन देख, कृष्णदेव राय जो है ये कहाँ के किंग थे, कौन से साम्राज्य के, डायनेस्टी के, ठीक है, एम्पायर के रूलर थे, बताइए। कृष्णदेव राय, बताइए। चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है दोस्तों, इस क्वेश्चन, ये अच्छा क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का आंसर बताइए, खुद थोड़ा सा मुश्किल भी है, यही क्वेश्चन एक मुश्किल लगा, जो आज के लाइव टेस्ट से अंदाजा होगा वो हमें पता चल जाएगा। आज हम थ्योरी कर देंगे स्टार्ट हिस्ट्री की, और कल फिर मैं हिस्ट्री का मैराथन ले आऊँगा। ऐसे मैं बाकी सब्जेक्ट्स के साथ करने वाला हूँ। अगर आपको कोर्स कंप्लीट करना है तो ये बेस्ट क्लास है, अदरवाइज सिर्फ और सिर्फ क्लासेस देखने देखने का काम करना है तो फिर तो आप कुछ भी कर सकते हैं, लेकिन कोर्स कंप्लीट करना है तो आज से स्टार्ट करके कोर्स यहाँ पे कंप्लीट हो सकता है, ठीक है। अगर हम स्प्रिंग को स्ट्रेच करते हैं तो उसमें कौन सी एनर्जी आती है, बताइए। बड़ा कॉमन सा क्वेश्चन है। अगर मैं एक स्प्रिंग को लेता हूँ, उसे मैंने स्ट्रेच कर दिया तो डेफिनेटली उसमें काइनेटिक तो नहीं है, क्योंकि हमने सिर्फ स्ट्रेच करके रखा, उसको छोड़ा थोड़ी है।
ठीक है। और बाकी स्टैटिक तो दे ही नहीं रखा, स्टैटिक हो भी नहीं सकता, ठीक है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन? दस बज के दस मिनट पे नहीं है भैया, नौ बज के दस मिनट पे, और वो क्लास लगी हुई है। मैं छोड़ता हूँ क्लासेस, कभी छोड़ी मैंने आपकी क्लासेस? सुबह में कभी छोड़ी हो तो छोड़ी हो, रात की क्लासेस मैंने आज तक नहीं छोड़ी। इलास्टिक पोजीशन इसका आंसर है। रात की क्लासेस बहुत ज़रूरी। देखो पहला सेट था आसान, बच्चा सवाल था सारा। वो सवाल ऐसा था कि बस एक बारी टेम्पर्ड क्वेश्चन थे जो आपको करने थे, बीस प्लस लाने थे, हर एक के आने चाहिए, नहीं आ रहे तो कोई दिक्कत नहीं है। ये जो है ना, इसमें भी बीस प्लस ही लाने हैं, बट इसमें बीस प्लस लाना बहुत मुश्किल काम है, थोड़ा सा ना लेवल इंक्रीज है। अभी ये भी एवरेज है, एक और तीसरा सेट भी करा दूंगा, फिर हमें पता चल जाएगा, फिर हम थ्योरी स्टार्ट करेंगे उस हिसाब से। मैं आपको थ्योरी का लेवल बेस्ट रखूंगा, इससे ज़्यादा बेस्ट थ्योरी का लेवल नहीं होगा जो मैं आपको आज से यूट्यूब पे आठ बजे कराने वाला हूँ, ठीक है। आप एक बार ही पढ़ के देख लो, आपका कोर्स कंप्लीट मैं कराऊंगा, इस चीज़ की मैं श्योरिटी लेता हूँ। आठ बजे की क्लास से आपका कोर्स कंप्लीट कराऊंगा, ठीक है। पहला क्वेश्चन आज से ही स्टार्ट करा दूंगा, थ्योरी मौर्यन डायनेस्टी से स्टार्ट कराऊंगा। बताइए फर्स्ट अमेंडमेंट कौन से शेड्यूल में हुआ था, कमेंट करिएगा। बताइए पहला अमेंडमेंट कौन से शेड्यूल में हुआ था, आंसर क्या इस क्वेश्चन का? ज्योग्राफी की जगह हिस्ट्री से स्टार्ट करेंगे। बताइए फर्स्ट अमेंडमेंट कौन से शेड्यूल में, तो आंसर क्या है? देखो इस क्वेश्चन का आंसर है कि ये नाइन शेड्यूल में हुआ। दूसरा क्वेश्चन देखिएगा, first bank to introduce mutual funds, पहला बैंक जिसने म्यूचुअल फंड्स इंट्रोड्यूस करे, फर्स्ट बैंक जिसने म्यूचुअल फंड्स इंट्रोड्यूस करे, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? ठीक है दोस्तों, म्यूचुअल फंड्स इंट्रोड्यूस करने वाला बैंक जो है वो पहला था एसबीआई। इसका एसबीआई का म्यूचुअल फंड आज के समय में बहुत स्ट्रॉन्ग माना जाता है। यूनेस्को के हेडक्वार्टर कहाँ पे है बेटा? PDF Varsha Rajput, Telegram channel Aman sir wifistudy मिलेगा। आठ बजे की थ्योरी का लिंक भी उसी में मिलेगा। टेलीग्राम चैनल है अमन सर wifistudy, उसे ज्वाइन करना जरूरी है क्योंकि पीडीएफ मैं कभी मिस नहीं करता। दस दस बजे के आसपास पीडीएफ हंड्रेड परसेंट आता है सात बजे की क्लास का। सही, तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? इस क्वेश्चन का आंसर पेरिस है। अब से क्योंकि मैं बैच स्टार्ट कर चुका हूं तो अब थ्योरी का भी पीडीएफ आएगा आपका, ठीक है। क्योंकि मैं बैच स्टार्ट कर चुका हूं तो आपसे आपको थ्योरी का भी पीडीएफ मिलेगा, ठीक है, डोंट वरी। चौथा क्वेश्चन देखिए, इसमें से कौन सा यूरोपियन यूनियन का मेंबर नहीं है? बताइए कौन सा यूरोपियन यूनियन का मेंबर नहीं है, आंसर क्या इस क्वेश्चन का?
चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर है कि भाई कौन सा यूरोपियन यूनियन का मेंबर नहीं है, तो आंसर नॉर्वे नहीं है, नॉर्वे नहीं है। हालांकि ये नॉर्वे का जो क्वेश्चन है ना, ये आपको मिल सकता है दूसरे तरीके से भी। अभी नॉर्वे, ठीक है, बहुत सारी चीज़ों का पार्ट बनने की सोच रहा है। पहला session आईएनसी का कहाँ पे हुआ था, ये इजी है क्वेश्चन। पहला आईएनसी का session कहाँ पे हुआ था? चलो तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, पहला आईएनसी का session कहाँ पे हुआ था? तो दोस्तों आंसर है बॉम्बे, ठीक है, बॉम्बे में हुआ था, ठीक है। 72 डेलीगेट्स वर देयर, है ना। छठा क्वेश्चन देखिएगा, हू बिल्ड चार मीनार, चार मीनार किसके द्वारा बनाया गया? आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, बताइए आंसर क्या है, चार मीनार किसके द्वारा बनाया गया? बताइए दोस्तों, चार मीनार किसके द्वारा बनाया गया? तो आंसर है इस क्वेश्चन का ये कुली कुतुब शाह के द्वारा बनाया गया। सातवां क्वेश्चन देखिए, 22 अप्रैल को क्या सेलिब्रेट किया जाता है? 22 अप्रैल को, ठीक है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? डे डेट्स की सीरीज आपकी तुरंत आने वाली है कुछ दिनों में, आपकी डे डेट्स हो गया, ठीक है, नेशनल पार्क्स हो गया, इन सब को मैं थ्योरी में अलग से नहीं पढ़ाऊंगा, इसकी मैं एक सीरीज डाल दूंगा तुरंत, पाँच पाँच मिनट की वीडियोस डालूंगा, आपका सब कवर हो जाएगा, इसकी कोई टेंशन नहीं है। मेन मेन खतरा क्या रहता है बच्चे को पेपर में, हिस्ट्री, पॉलिटी और ज्योग्राफी और साइंस का रहता है, ये चार सब्जेक्ट हैं। साइंस भी मैं इंक्लूड करके चल रहा हूँ थ्योरी के लिए। इन चार सब्जेक्ट में मैं फोकस करने वाला हूँ सात बजे और आठ बजे आपके कोर्स को कंप्लीट करने के लिए। अर्थ डे इसका आंसर है। आठवां क्वेश्चन देखिएगा, इसमें से क्या करेक्ट नहीं है, जल्दी से बताइए, इसमें से क्या करेक्ट नहीं है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, जल्दी से बताइए। नॉट करेक्टली मैच्ड, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। चलो तो इस क्वेश्चन का देखो, जैसे ये क्वेश्चन है ना, कोई ज्यादा मुश्किल क्वेश्चन है नहीं, क्योंकि इसमें एक तो क्लियर कट दे रखा है, ठीक है, क्लियर कट दे रखा है, ठीक है। अब जैसे इसमें ये लिखा है कार्बोरेटर इंटरनल कंबस्शन, देखो seismic curvature of surface plane लिखा हुआ है इसमें सेस्मोमीटर का, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर जो है, एक बारी इसमें थोड़ा ना इसका आंसर आप ये मत लगाना, ठीक है, ठीक है, इस क्वेश्चन को अभी छोड़ो, इस क्वेश्चन को अभी छोड़ दो। नौवें क्वेश्चन पे आते हैं, language spoken by largest number of people in the world, पूरी दुनिया में। इसको मैं क्वेश्चन को कराऊंगा, इसमें मुझे थोड़ा सा इनएक्यूरेसी लग रही है, ठीक है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताइएगा, थोड़ा सा मुझे इनएक्यूरेसी लग रही है। ओके नीतीश, एक बारी जो है सब्सक्राइब कर लेना चैनल, जो है आपका जो टेलीग्राम चैनल है उसे भी सब्सक्राइब कर लेना। चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, देखो यार चाइनीज ज़्यादा है तो चाइनीज ही होगा, ठीक है। आंसर इस क्वेश्चन का ये है, first Indian bank to get ISO certificate, ISO category में लाया गया था, पहला बैंक जिसको आईएसओ कैटेगरी में लाया गया था। कमेंट करिएगा। तीसरा सेट होगा अभी, एक डिफिकल्टी नहीं समझोगे, हमेशा इस चीज़ को एनालाइज करके पढ़ा करो कि क्या आता है क्या नहीं आता। अगर मेरे को आज पता चल जाएगा कि कितना लेवल है, उस हिसाब से मैं थ्योरी भी कराऊंगा, उस हिसाब से मैं पर्टिकुलर सब्जेक्ट की मैराथन कराऊंगा। जैसे कल मैं हिस्ट्री की मैराथन कराने वाला हूँ, आज हिस्ट्री की थ्योरी स्टार्ट कराऊंगा, फिर हिस्ट्री की मैराथन चलेगी दो तीन दिन, अपने आप आपका कवर होगा, ठीक है। मैं कवरेज कराऊंगा आपकी, ठीक है। आंसर है केनरा बैंक, इसका आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिए, which of the following has never appointed as the chairman of National Human Right Commission. बहुत मुश्किल क्वेश्चन हो गया, इसमें से किसे कभी भी नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन का चेयरमैन नहीं बनाएगा। अब हमें ये सारे नाम तो वैसे भी नहीं पता होंगे कि भाई कौन कौन रहा है नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन का चेयरमैन, बहुत डिफिकल्ट क्वेश्चन है। बताइए आंसर क्या इस क्वेश्चन का। तो देखो नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन के चेयरमैन अभी तक कौन नहीं बनाए गए, तो आंसर बी, ठीक है, सतशिवम नहीं बनाए गए। बारहवां क्वेश्चन देखिए, सबसे कम पॉपुलेशन इसमें से किस देश की है, बताइए किस देश की पॉपुलेशन कम है, कमेंट करिए। चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है कि किस देश की पॉपुलेशन कम है, तो वेटिकन सिटी है। तेरहवां क्वेश्चन, फेमस गुप्ता संवत, मतलब जो कैलेंडर है ये कौन से वर्ष में आया था? गुप्ता संवत, विक्रम संवत, साका संवत, ये सारे पता होने चाहिए, ठीक है। बताइए आंसर क्या इस क्वेश्चन, फेमस गुप्ता संवत। चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, इस क्वेश्चन का आंसर है three one nine AD, three one nine AD, ठीक है। फोर्टीन क्वेश्चन देखिएगा, in which district of Kerala Edakkal जो है कहाँ पे लोकेटेड है, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। केरला के कौन से डिस्ट्रिक्ट में जो है ये लोकेटेड है, कौन सा क्वेश्चन है, फोर्टीन्थ पहले कौन सा क्वेश्चन है, फोर्टीन, हाँ फोर्टीन ही है, तीन सेट होने हैं अभी। चलो तो आंसर है वायनाड में है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, फिफ्टीन क्वेश्चन, कलकत्ता सुप्रीम कोर्ट की स्थापना कौन से वर्ष में हुई थी, बताइए कलकत्ता सुप्रीम कोर्ट की स्थापना कौन से वर्ष में हुई थी, बताइए आंसर क्या इस क्वेश्चन है? कलकत्ता सुप्रीम कोर्ट की स्थापना कौन से वर्ष में हुई थी? कमेंट करिएगा आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। तो दोस्तों कलकत्ता सुप्रीम कोर्ट की स्थापना जो है 1861 में हुई थी। एक और क्वेश्चन देखिएगा, ठीक है, सिक्सटीन क्वेश्चन देखिएगा, silver coin of Gupta period, Gupta period में जो चांदी के सिक्के लाए गए वो कौन से लाए, किस नाम से लाए गए, जल्दी से बताइए किस नाम से लाए गए। चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? Silver coin of Gupta period जो है आंसर इस क्वेश्चन का मेटाफर, ठीक है। सोलहवां क्वेश्चन हो गया ना ये। सत्रहवां क्वेश्चन देखिए, what is the tenure of chairman of National Human Right Commission? National Human Right Commission के जो चेयरमैन होते हैं उनका टेन्योर कितने वर्ष का रहता है? बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। बेटा बफरिंग तो कोई नहीं हो रही है, मुझे नहीं लगता बफरिंग हो रही है। चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है दोस्तों? इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है, फाइव ईयर और up to seventy years of the age, ये दोनों में से कुछ भी हो सकता है। अच्छा क्वेश्चन था। यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम और एनवायरनमेंट प्रोग्राम का क्वेश्चन पता होना चाहिए। बताइए यूनाइटेड नेशन यूएनईपी के हेडक्वार्टर कहाँ पे? बताइए आंसर क्या इस क्वेश्चन। यूएनईपी के हेडक्वार्टर कहाँ पे? अच्छा क्वेश्चन है। चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है कि यूएनईपी के हेडक्वार्टर कहाँ पे है? तो दोस्तों आंसर है नैरोबी में। ठीक है, यहाँ पे भी न्यूयॉर्क लगा दोगे तो दिक्कत है, यूएनडीपी नहीं पूछा जा रहा है, ईपी पूछा जा रहा है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, फलकनुमा महल जो है ये किन से संबंधित है? हिस्टोरिकल साइट फलकनुमा जो महल है, ठीक है, ये किससे संबंधित है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? मराठा, मुगल, सिख्स, निजाम्स किससे संबंधित है? किन से संबंधित? निजाम से। चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर है कि ये किससे संबंधित? निजाम से। ठीक है, बीसवां क्वेश्चन देखिएगा, फर्स्ट यूनिवर्सल बैंक इंडिया का कौन सा है? बताइए फर्स्ट यूनिवर्सल बैंक इंडिया का कौन सा है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है?
ठीक है, तो दोस्तों जो फर्स्ट यूनिवर्सल बैंक है इंडिया का, ये थोड़ा सा डिफिकल्ट क्वेश्चन लग रहा होगा क्योंकि कुछ क्वेश्चन हैं ऐसे जो मुश्किल हैं। अभी हम सारे क्वेश्चन सोल्व करेंगे, अभी स्पीड बढ़ाएंगे थोड़ा सा। आईसीआईसीआई बैंक इसका आंसर है। इक्कीसवां question, leaning tower of Pisa जो है ये कहाँ पे लोकेटेड है बताइए, where is this tower located. हम जो एनालाइज करेंगे ना उस हिसाब से हिस्ट्री की थ्योरी चलेगी। मराठा जो मौर्यन एम्पायर है वो आज स्टार्ट जरूर हो जाएगा, इस चीज़ की मैं अश्योरिटी लेता हूँ। आठ बजे आज थ्योरी स्टार्ट होगी हिस्ट्री की पूरी, और उस हिसाब से कल मैराथन भी आएगा। मैंने ये बैच रखा है, क्लास नहीं है, दिस इज अ बैच। अगर आप बैच को फॉलो करते हो ना तो आपको फायदा होता है, सिर्फ क्लास को फॉलो करके फायदा नहीं होता कि रैंडम एक क्लास ले ली हो गया काम। एक महीना पढ़ो इस बैच में पूरे, अपने आप gs का स्कोर बनेगा अपने आप, और इतना टाइम है आपके पास, ठीक है, दो दो तीन तीन महीने का टाइम भी है। इटली इसका आंसर है। चलिए हम तो एक महीना ले रहे हैं, सिर्फ एक महीना भी नहीं, बीस दिन लेंगे एटलीस्ट। प्रेसिडेंट बनने के लिए एज कितनी रिक्वायर्ड है? डियर रियलिटी बिल्कुल पॉलिटी चलेगा, हिस्ट्री करेंगे पहले, है ना, हिस्ट्री करेंगे, बहुत बहुत वास्ट है हिस्ट्री का जो कंसेप्ट है। पैंतीस है, ठीक है, गवर्नर का प्रेसिडेंट का दोनों का पैंतीस होता है। Statue of Liberty is the national emblem of which country, बताइए किस कंट्री का नेशनल एम्बलम है, ठीक है। तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? आंसर है अमेरिका। चौबीसवां क्वेश्चन देखिएगा, यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट हो गया ये क्वेश्चन। पच्चीसवें पे आते हैं, लक्ष्मी दोहित्रा किसे कहा जाता है? कमेंट करिएगा किसे लक्ष्मी दोहित्रा कहा जाता है, जल्दी से बताइए किसे लक्ष्मी दोहित्रा कहा जाता है इस क्वेश्चन का आंसर के। अच्छा जी, तो लक्ष्मी दोहित्रा किसे कहा जाता है? ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर है दोस्तों किसे कहा जाता है? समुद्रगुप्त को कहा जाता है। ठीक है, तीसरे सेट पे आते हैं। मैं टारगेट सेम रख रहा हूं, बस मैं इतना कह रहा हूं कि ये और डिफिकल्ट है, इससे पहले वाला बीच वाला एवरेज पेपर था एक, ये सबसे डिफिकल्ट कह सकता हूं। ठीक है, मे बी कुछ को ये भी आसानी लगे जिन्होंने मुझसे पहले से जो लगे हुए हैं पढ़ने में। हालांकि हम एक लेवल लेके चलेंगे कि हमारा तीसरा सेट जो है एक अच्छा लेवल है और इस स्कोर को हमें इंक्रीज करना है आठ बजे की थ्योरी पढ़ के, आठ बजे की थ्योरी पढ़ के बैच कंप्लीट करके अपना, ठीक है, ये हम कर सकते हैं, ये पॉसिबल है बीस दिन में कवर करना। लेट्स सी कि कौन इसको स्कोर को बढ़ाता है और फिर आठ बजे की थ्योरी देखते हैं। फिर नेशनल पार्क वेस्ट बंगाल का कौन सा है जो लॉयन रेहनोस के लिए फेमस है, बताइए नेशनल पार्क कौन सा है, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, पहले क्वेश्चन का आंसर। स्कोर थोड़ा जल्दी बढ़ाना आप भाई, ठीक है, क्योंकि कंसेप्ट भी पढ़ने हैं अभी।
चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? इस क्वेश्चन का आंसर है दूसरे पहले क्वेश्चन का जलदापरा नेशनल पार्क। दूसरा आईयूसीएन की जो थ्रेटन लिस्ट है उसमें कितनी कैटेगरी है बताइए। बड़ा अच्छा क्वेश्चन है ये, दूसरा question one of the best question है, ठीक है। आ सकते हैं इस टाइप के क्वेश्चन। आईयूसीएन के हेडक्वार्टर कहाँ पे, ये आसान होता है क्वेश्चन, क्लासिफिकेशन पूछ लेते हैं, ठीक है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का कि भाई आईयूसीएन क्लासिफिकेशन कितनी है, पहले आप बताएं आईयूसीएन का कितना क्लासिफिकेशन है, सात है छः है? सात है छः है, जल्दी से बताइए। चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है कि जो आईयूसीएन का क्लासिफिकेशन है वो कितना है दोस्तों, सात है। तीसरा क्वेश्चन, गंडई नेशनल पार्क कहाँ पे लोकेटेड है बताइए, where is Guindy national park located? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कमेंट करिए बताइए, गंडई नेशनल पार्क कहाँ पे लोकेटेड है। चलो तो गंडई नेशनल पार्क कहाँ पे लोकेटेड है, तो दोस्तों आंसर है चेन्नई तमिलनाडु, ठीक है, कहाँ पे? चेन्नई तमिलनाडु में है। तीसरा क्वेश्चन आसान था, फादर ऑफ इंडियन आर्कोलॉजी किसे कहा जाता है बताइए, किसे फादर ऑफ इंडियन आर्कोलॉजी कहा जाता है? आंसर क्या इस क्वेश्चन, कमेंट करिएगा आंसर क्या इस क्वेश्चन का। इंडियन आर्कोलॉजी के फादर किसे कहा जाता है? ठीक है दोस्तों, इंडियन आर्कोलॉजी के फादर जो है किसे कहा जाता है, तो इस क्वेश्चन का आंसर है कि अलेक्जेंडर किंगम को कहा जाता है। आर्कोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के प्रेसिडेंट बने थे ये, ठीक है, इस वजह से। इसमें से कौन सा मेजर एयर पॉल्यूटेंट है बताइए, इसमें से कौन सा मेजर एयर पॉल्यूटेंट है, जल्दी से कमेंट करिएगा, कमेंट करिएगा बेटा आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, मेजर और थोड़ा ना मुश्किल क्वेश्चन है, कार्बन मोनोक्साइड इसका आंसर है, बच्चे गलत कर देते हैं इसे, ठीक है, कार्बन मोनोक्साइड इसका आंसर। छठा क्वेश्चन देखिए, which one of the following language spoken by most people, तो ये क्वेश्चन छोड़ेंगे, सातवां क्वेश्चन देखेंगे, बिजी पोर्ट ऑफ रोटरडम, ये रोटरडम पोर्ट जो है ये कहाँ पे, where is this port located, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, रोटरडम पोर्ट कहाँ पे लोकेटेड है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है।
कुछ बच्चे कह रहे हैं सर आज तो फ्राइडे है, आज थ्योरी क्लास नहीं होती। भाई इस बार आज मैराथन नहीं हुई ना दोपहर को, तो मतलब मैंने थोड़ा सा सोच समझ के किया होगा कि अब मैं आपको पूरा कोर्स कराऊंगा सात बजे से, ठीक है। तो अभी मैराथन नहीं हो रही है तो थ्योरी क्लास होगी पूरी, ठीक है। और ये कोर्स है तो हम उसको इसी को कंटिन्यू करेंगे, जो हमने क्लास रखी है सात और आठ की जो चलती है उसी क्लास को कंटिन्यू रखना है, ठीक है। तो इसलिए मैंने ये किया है ऐसा। नीदरलैंड इसका आंसर। आठवां क्वेश्चन देखिएगा, ये क्वेश्चन छोड़ रहा हूँ। नौवां क्वेश्चन देखिए, रिपब्लिक जो है ये किताब लिखी गई थी किसके द्वारा, बताइए आंसर क्या इस क्वेश्चन का। रिपब्लिक किताब किसके द्वारा लिखी गई थी, आंसर क्या इस क्वेश्चन का। ठीक है दोस्तों, जो रिपब्लिक किताब लिखी गई थी किसके द्वारा लिखी गई थी, प्लेटो के द्वारा, अरस्तु के द्वारा नहीं। होता क्या है ये गलत कर देते हैं बच्चे, ठीक है। दसवां क्वेश्चन देखिएगा, लॉर्ड कर्जन वाइसरॉय बने इंडिया के कब, बताइए आंसर क्या इस क्वेश्चन का। अच्छा एक सिंपल सी बात बताओ, आप में से कौन कौन सा बच्चा एसएससी का कोर्स कंप्लीट करना चाहता है? यस कमेंट पे लिखना, जो कोर्स कोर्स पे फोकस करना चाहता है, जो कोर्स पे फोकस करना चाहता है कि सर हमारी थ्योरी भी हो जाए, सर हमारे क्वेश्चन भी हो जाए, और दोनों आप करा दो, फ्री ऑफ कॉस्ट करा दो। एक बार कमेंट बॉक्स पे यस लिखना। जो कोर्स पे, चाहे एसएससी का mts हो, दिल्ली पुलिस का एग्जाम हो, चाहे सीएचएसएल का एग्जाम हो, वो बच्चा, और उसमें कोर्स में सिर्फ क्वेश्चन नहीं होते हैं कभी भी, क्वेश्चन के साथ साथ थ्योरी होती है और थ्योरी के साथ साथ क्वेश्चन होते हैं, ये साथ में चलते तब कोर्स कंप्लीट होता है, ऐसे कोर्स भी कंप्लीट नहीं हो सकता। जो यस है ना, वो 20 दिन एटलीस्ट ना मेरी सात और आठ बजे वाली क्लास को कंटिन्यू करो, सात बजे वाली क्वेश्चंस और आठ बजे वाली थ्योरी करके देख लो, मैं आपको बता रहा हूँ आपका कोर्स कंप्लीट हो जाएगा। नोट्स मैं प्रोवाइड कराऊंगा सारे, जितने नोट्स हैं सारे मैं प्रोवाइड कराऊंगा। लॉर्ड एलिंगन इसका आंसर है, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, first president of Republic of China. लेकिन कोर्स के रूप में लो, क्लास के रूप में मत लो, फायदा नहीं है कुछ ऐसे। पता है रिपब्लिक ऑफ चाइना का फर्स्ट प्रेसिडेंट कौन था, बताइए आंसर क्या इस क्वेश्चन का। बेटा एसएससी का कोई भी एग्जाम हो, इवन रेलवे की भी तैयारी करनी है तो कर सकते हो, एसएससी रेलवे डिफेंस ये तीन एग्जाम्स तो मैं डेफिनेटली आपके कवर करवा सकता हूँ, gs कवर करवाऊंगा आपकी, ठीक है। दो क्लास चाहिए लेकिन एक क्लास से काम नहीं बनेगा। नसैन सुन यत इसका आंसर है। ग्यारहवां क्वेश्चन हो गया। बारहवां क्वेश्चन देखिए, पंचतंत्रा की स्टोरीज जो हैं किसके द्वारा कंपाइल की गई थी, बताइए आंसर क्या इस क्वेश्चन का।
है ना। रियलिटी है, क्वेश्चन से काम नहीं बनेगा पूरा, है ना। कोर्स कंप्लीट करना थ्योरी पढ़ेगा, और थ्योरी से भी काम नहीं बनेगा अगर आप क्वेश्चन नहीं करते। तो इसलिए मैंने सात से आठ, आठ से नौ का बैच ही रख दिया कि अब आपको बैच ही कवर कराएंगे पूरा, बीस दिन बैच पे ही फोकस करेंगे। जो स्पेशल क्लासेस आएंगी, अब ऐसा भी नहीं कि सिर्फ हर दिन लाइव टेस्ट होगा, आपको एक दिन स्पेशली हिस्ट्री का मैराथन मिलेगा सात बजे, लगातार चलेगा जो, ठीक है। ऐसे ही ज्योग्राफी का भी मिलेगा सात बजे, और आठ बजे उसका थ्योरी चलता रहेगा पूरा बढ़िया से, ठीक है, तभी कवर करेंगे। विष्णु शर्मा इसका आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिएगा, वर्नैकुलर प्रेस एक्ट जो है किसके समय में पास किया गया? आंसर क्या है? हम ना स्ट्रक्चर्ड तरीके से पढ़ेंगे अब। वर्नैकुलर प्रेस एक्ट किसके समय में पास किया गया, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है दोस्तों? बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। तो जैसे वर्नैकुलर प्रेस एक्ट है, इसका क्वेश्चन अगर आपका आए तो आंसर क्या होगा दोस्तों? आंसर इस क्वेश्चन लॉर्ड लिटन इसका आंसर है, ठीक है। आसान क्वेश्चन था। फोर्टीन क्वेश्चन देखिएगा, लैटिन अमेरिका, एशिया, अफ्रीका को क्या कहा जाता है? इन चारों को अगर मिला दिया जाए तो इन चारों को, तीनों को क्या कहा जाता है? Latin America, Asia, Africa. Comment करिएगा आंसर क्या इस क्वेश्चन। जैसे अब ये क्वेश्चन है ना कि भाई इन दो इन चारों को क्या कहा जाता है, तो कोई ज़्यादा मुश्किल क्वेश्चन है नहीं ये भी, ठीक है। इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, बहुत ही सरल है कि थर्ड वर्ल्ड कहा जाता है, थर्ड वर्ल्ड कंट्री इन्हें कहा जाता है, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, fifteen question, world metallurgical organisation के हेडक्वार्टर कहाँ पे? Where is the headquarter of World Metallurgical Organisation? मैं आपको अभी टेलीग्राम दिखा दूंगा अपना, टेलीग्राम को ही ज्वाइन करना, उसी से आपको क्लासेस मिलती हैं। चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है दोस्तों? आंसर है जेनेवा, ठीक है। सोलहवां क्वेश्चन देखिए कैप्टन, इससे आसान कुछ नहीं हो सकता। ये मैंने ऐसे एक क्वेश्चन डाल दिया आपको कूल करने के लिए थोड़ा सा। बताओ आंसर क्या है? उम्मीद है सबको आता है, अगर किसी को नहीं आता तो भाई फिर तो जीवन में बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो आपको जानना जरूरी है। चलिए तो आंसर है धोनी। लंग्स की कवरेज को क्या कहा जाता है? बड़ा अच्छा क्वेश्चन। इसकी मैंने डिसीज भी अभी बताई थी, इसकी मैंने डिसीज भी अभी बताई थी कोरोना वायरस से संबंधित, और मैंने ये अभी क्वेश्चन कराया फर्स्ट सेट में, इस टाइप का क्वेश्चन। बताइए आंसर क्या इस क्वेश्चन, लंग्स की कवरेज को क्या कहा जाता है? कमेंट करिए आंसर क्या इस क्वेश्चन का।
मौर्यन एम्पायर स्टार्ट करेंगे। मौर्यन एम्पायर में मैं आपको ऐसा नहीं सिर्फ मौर्यन एम्पायर पढ़ा रहा हूँ तो सिर्फ जो है एक ही आजाद क्या बोलते हैं आपको अशोका पढ़ा के छोड़ दूंगा, ठीक है, सब डिटेल में पढ़ाया जाएगा। हम स्टार्ट ही चंद्रगुप्त मौर्य से करेंगे, जिसमें चंद्रगुप्त मौर्य से बारे में संबंधित चीज़ें करेंगे, बिंबिसारा और जितनी भी चीज़ें हैं, अशोका एंड ऑल, सब कुछ कवर करेंगे, ठीक है, मौर्यन एम्पायर का, ठीक है, बिंदुसारा। चलिए तो आंसर है प्लूरा, इसका आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिए, अठारहवां question, international association of hockey के हेडक्वार्टर कहाँ पे? बताइए। हेमंत होगा, साइंस होगा, बिल्कुल होगा। मेरे कोर्स का हिस्सा है हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी और साइंस, ये चार चीज़ें मेरे कोर्स का हिस्सा रहेंगी। सात और आठ बजे की दो क्लासेस में कवर करा दूंगा थ्योरी और क्वेश्चंस के हिसाब से। चलते हैं इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? स्विट्जरलैंड है। इंटरनेशनल एसोसिएशन ऑफ हॉकी के हेडक्वार्टर कहाँ पे? स्विट्जरलैंड में, ठीक है, है ना। चलिए तो ये भी क्वेश्चन हो गया। उन्नीसवां क्वेश्चन देखिएगा, इंटरनेशनल डेवलपमेंट एसोसिएशन कहाँ पे? अब दोबारा वही चीज पूछेगी बेटा, रात की क्लास जो है वही नौ बजे वाली होंगी, ठीक है, आठ बजे वाली हमारा फोकस रहेगा, फिर नौ बजे वाली कर लेंगे, ठीक है। निगर डियर ग्यारह बजे वाला सेशन नहीं रख रहा अभी, मैं मैराथन पे फोकस नहीं कर रहा, अभी मैं कोर्स पे फोकस करूँगा आपके, ठीक है, लगातार जो रेगुलर क्लासेस हो सकती हैं उन पे ज़्यादा फोकस करूँगा। वॉशिंगटन इसका आंसर है। चलिए बीसवां क्वेश्चन, जैसे वर्ल्ड अफेयर की क्लास आपकी रेगुलर होती है तो वो हमेशा ही आएगी, है ना, तो बैक टू बैक रखिए वो क्लासेस। चलिए बताइए, first bank to introduce the ATM in the world, पूरी दुनिया में एटीएम इन द वर्ल्ड, पूरी दुनिया में सबसे पहला एटीएम इंट्रोड्यूस करने वाला बैंक। चलिए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है, बैंक ऑफ बार्कले। अच्छा एक बार कमेंट बॉक्स पे लिखो कौन कौन आज से थ्योरी कवर करने वाला है एट पीएम की, टेलीग्राम से लिंक आ जाएगा, आराम से मैं आपको कवरेज करा दूंगा। मेरा पढ़ाया हुआ कंटेंट हंड्रेड परसेंट पेपर में होगा, हंड्रेड परसेंट, I assure you, ठीक है। चाहे आप किसी का मॉक टेस्ट दे के देख लेना, थ्योरी पढ़ के आपको हंड्रेड परसेंट वो कंटेंट मिलेगा जो मैं आपको हिस्ट्री कवर करा दूंगा, और एक हफ्ते में ही कवर कराऊंगा। जैसे मैंने ज्योग्राफी पे पूरा फोकस किया था, अब मैं हिस्ट्री पे पूरा कवर करूंगा। हिस्ट्री का कवरेज मेरे एंड से पूरा होगा, यूट्यूब पे पूरा थ्योरी, ठीक है, आज से ही होगा, एट पी एम पे क्लास होगी, टेलीग्राम पे लिंक आ जाएगा, ठीक है। अभी क्वेश्चन कंप्लीट कर लेते हैं क्योंकि हमारे पच्चीस क्वेश्चन सेट में होने चाहिए। बताइए answer, grand old man of India, इससे आसान क्वेश्चन नहीं हो सकता।
चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? बेटा जो डेली करते हैं ना उनका तो भला है, मैं चाहता हूँ सबका हो भला, ठीक है, है ना, वही चीज़ें कर भला तो हो भला, तो करेंगे हम आपका भला, लेकिन आप करवाएं तो सही। जो थ्योरी आपको मिल जाए ना यूट्यूब पे, उससे बढ़िया कुछ नहीं हो सकता एक स्टूडेंट के लिए gs का, ठीक है, बहुत कम मिलेगा। आंसर है दादा भाई नौरोजी। एक और क्वेश्चन देखिए, सार्क की स्थापना कौन से वर्ष में हुई, जल्दी से बताइएगा आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। क्वेश्चन पढ़ पढ़ के जाओगे अच्छा तो लगता है, लेकिन पेपर में ना फिर ऐसा लगता है यार पुराने क्वेश्चन आए नहीं। भाई जो आपसे क्वेश्चन पूछ ही लिए वो कैसे पूछेगा टीचर? आपसे जो क्वेश्चन पूछ लिए फिर आप कहते हो कि कोर्स में से क्वेश्चंस में से कुछ भी नहीं आया। क्वेश्चन प्रैक्टिस होती है, कंसेप्ट की प्रैक्टिस होती है। जब कंसेप्ट पढ़ लो, आप कंसेप्ट ही नहीं पढ़ते, क्वेश्चन की प्रैक्टिस से क्या क्वेश्चन निकालोगे आप, समझ रहे हो? कंसेप्ट जरूरी है, कंसेप्ट के बिना कुछ नहीं हो सकता। 1985 इसका आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिएगा, कौन सी ऐसी टाइप, जैसे ये है, अब ये ज्योग्राफी में अगर आपने पढ़ा हो भाई कौन सी ऐसी रेन्स होती है जिसमें लाइटिंग और थंडर दोनों एक साथ होते हैं। अब ये कंसेप्ट है, कंसेप्ट आपने पढ़ा रेन का, आपको आता है, ठीक है। चलिए बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, कमेंट करिएगा आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। टेलीग्राम पे लिंक डाल दूंगा, देखते हैं कौन बैच स्टार्ट हुआ है, कौन कौन पढ़ता है। बैच नहीं स्टार्ट करेंगे हम, अगर जो आप पढ़ नहीं रहे हैं तो बैच करने का स्टार्ट करने का फ़ायदा नहीं है। कन्वेक्टिव कन्वेक्टिव रेन इसका आंसर है, ठीक है। उल्टा ये वाली क्लास भी हटाएंगे फिर, ठीक है, आराम से पढ़ाएंगे फिर एक आधी क्लास बस, अगर बैच कंप्लीट नहीं करोगे। फॉरेस्ट लेबोरेटरी सेंटर इंडिया का कहाँ पे है, जल्दी से बताइएगा, बताइए। फिर 10 मिनट बाद थ्योरी स्टार्ट करा दूंगा। आज बस इतनी उम्मीद है कि आप में से जो जो बच्चा यहाँ पे पढ़ रहा है वो थ्योरी पढ़ने जरूर आ रहा है। अब कोर्स कंप्लीट कर रहा है, अब क्लास नहीं है, सिर्फ एक कोर्स है, 20 दिन का कोर्स है। देखते हैं 20 दिन एटलीस्ट लगा लो मेरे साथ, मैं आपको बता रहा हूँ मैं कंप्लीट करा दूंगा पूरा कोर्स, ठीक है, 20 दिन में पूरा। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर है देहरादून, देहरादून इसका आंसर है। आपने पूरे 25 क्वेश्चन करे हैं, ठीक है, पूरे 25 क्वेश्चन हुए हैं। अब मैं आपको बस इतना सा कहूंगा कि 25 क्वेश्चन हो चुके हैं, मैं 3 के सेट ही कराता हूँ, ठीक है। 7 बजे वाली क्लास में 3 का सेट कराता हूँ। और ये मत सोचना कि सिर्फ एक लाइव टेस्ट होगा, ये मत सोचना सिर्फ एक लाइव टेस्ट होगा, ये आपकी मैराथन भी इधर ही होंगी। जब से मैंने आपको आज मैं हिस्ट्री की थ्योरी में मौर्यन एम्पायर खत्म करा दूंगा, कल आपको सारे क्वेश्चन मिल जाएंगे मौर्यन एम्पायर के, लेकिन कंसेप्ट के बाद क्वेश्चन करना है। ये मेरा टेलीग्राम चैनल है अमन सर wifistudy, जिसमें सब सर्च कर लो एक बारी, टेलीग्राम पे सर्च करो अमन सर wifistudy, जिसमें सबसे ज्यादा बच्चे कनेक्टेड है उसमें जुड़ो। और उसी में ना एक लिंक आ रहा है 8 PM theory का।
Ancient history, medieval history, modern history सारी कवर करानी है। हिस्ट्री कवर कराऊंगा एक हफ्ते में 8 पीएम की क्लास में, और इस क्लास का कंटिन्यूएशन है, कोर्स कंप्लीट करना है तो ज़रूर जुड़िए, ठीक है। नहीं कोर्स करना है तो क्वेश्चन से भी कुछ फ़ायदा नहीं होगा। थ्योरी पढ़ोगे तो क्वेश्चन से फ़ायदा होगा, क्वेश्चन पढ़ोगे तो थ्योरी से फ़ायदा होगा, दोनों चीज़ें ज़रूरी हैं, ठीक है। ये एक रियलिटी बता रहा हूँ, ठीक है, बहुत नहीं बताते हैं, रियलिटी आपकी यही है कि दोनों चीज़ें कवर करनी पड़ेंगी। चलिए मेरे टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो सारे के सारे। 10 मिनट में क्लास स्टार्ट करा रहा हूँ, 8 बजे की टाइमिंग है क्लास की। क्लास का लिंक आपको मैं अभी भेज रहा हूँ, ठीक है, अभी भेज रहा हूँ, जिससे आप उस क्लास के लिंक को ओपन कर लें एटलीस्ट, ठीक है। बिल्कुल बिल्कुल क्लास का लिंक भी आ जाएगा और आपकी क्लास 8 बजे स्टार्ट भी हो जाएगी, लेकिन होगी 8 बजे ही स्टार्ट, ठीक है। पर्टिकुलर टाइमिंग रखते हैं हम फिक्स। जब हम कह रहे हैं कोर्स कंप्लीट होगा तो होगा, छोड़ेंगे नहीं कोर्स। मैंने ज्योग्राफी कराई है कि नहीं कराई? पूरे 10 दिन ज्योग्राफी कराई है। अभी मैं ज्योग्राफी और कराऊंगा, अभी तो बस अब ये बैच स्टार्ट हो गया ना, ज्योग्राफी और होगी। चलिए तो फिर session को एंड करते हैं, मिलते हैं आपसे।